फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में ये चर्चा करेंगे कि जो हमारा कल 15 दिसंबर को जो हमारा NVS PGT commerce का जो पेपर हुआ था, उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आए थे, कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आए थे और हमें कहाँ से तैयारी करनी पड़ेगी ताकि हम KVS में अपना सिलेक्शन ले पाए। जैसे कि आपको पता है, जो हमारा KVS है, जो हमारा KVS है और जो NVS है, KVS और NVS का पेपर सेम सीबीएसई से बनता है। दोनों का क्या है, सेम सिलेबस है लगभग, केवल एक 40 नंबर का पेडागोजी एक न्यू एड ऑन किया है KVS ने, बाकी सब्जेक्ट दोनों का क्या है, सेम है। अब जो NVS का जो लेवल आया था, मोस्ट प्रोबेबिलिटी यही है कि KVS का भी वही पैटर्न वही सिलेबस रहता है, तो उसी टाइप्स के क्वेश्चंस आएंगे। तो हमें अब कैसे तैयारी करनी पड़ेगी कि हमारा KVS का पेपर क्रैक हो जाए, सिलेक्शन हो जाए उसमें। अब जैसे कि आपको पता है कि जो NVS का पेपर जो कल हुआ था उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आए थे। कुछ लोगों ने तो एग्ज़ाम दिया होगा तो उनको आइडिया मिल गया होगा कि कहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए थे। जिन लोगों ने एग्ज़ाम नहीं दिया उन लोगों के लिए आज कुछ क्वेश्चंस जो कल के पेपर में आए थे, क्योंकि पेपर तो ऑनलाइन हुआ था तो ऑनलाइन का एक पेपर तो हमें मिलता नहीं है, आपको पता है ऑनलाइन रहता है, तो कुछ क्वेश्चंस हमारे दिमाग में थे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, कहाँ से पेपर बना था, क्या लेवल था पेपर का, और जो हमारा पेडागोजी था उसका लेवल क्या था, जो कंप्यूटर था उसका लेवल क्या था। तो ये सब चीज़ें आज हम इस वीडियो में देखेंगे और सुनेंगे। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आप लोगों के क्या हो सके, फ़ायदा हो सके, बेनिफिट मिले कुछ इस वीडियो से। और जो भी तैयारी कर रहे हैं उन लोगों को भी वीडियो शेयर करना ताकि उन लोगों भी को भी आइडिया मिले कि हमें कैसे तैयारी करनी पड़ेगी। सबसे पहले मैंने शुरू में ही आप लोगों को बोला था, शुरू से ही मैं बोलता आ रहा हूँ क्या चीज़, कि जो हमारी तैयारी है किसकी, KVS की, कहाँ से करनी है, केवल एनसीईआरटी से। कहाँ से, केवल एनसीईआरटी से। अदर बुक तो जब आप पढ़ोगे ना तब आपके एनसीईआरटी क्लियर हो जाएगी। अब एनसीईआरटी, आप कुछ लोग मेरे को बोलते हैं सर एनसीईआरटी समझ में नहीं आती। भाई समझना नहीं है, उसकी आपको क्या करना है, जैसे कि बिजनेस स्टडी है उसकी आप जैसे कि एक चैप्टर है, एक चैप्टर है तो उसका कम से कम 2 से 3 बार क्या करना पड़ेगा, रीड आउट करना पड़ेगा। रीड आउट करोगे तो आपके दिमाग में रहेगा कि ये चीज़ इस चैप्टर से बिलोंग करती है, मतलब ये टॉपिक इसमें है और इससे रिलेटेड है।
तो दो से तीन बार आप रीडिंग आउट करेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, दिमाग में बैठ जाएगा। आपको केवल इतना याद रखना, देखो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और ऑप्शंस आपको मिल रहा है, तो मतलब 50% काम तो आपका वहीं पे खत्म हो गया कि चार ऑप्शन मिल गए। अब क्वेश्चंस आपके पास है, चार ऑप्शंस मिल गए, अगर रीड आउट आपने किया होगा ध्यान लगा करके तो ऑप्शन तुरंत क्लिक जाएगा कि ये वर्ड इसके साथ था। तो मतलब 50% हमारा काम जब चार ऑप्शन हमें मिल जाते हैं तभी हमारा क्या हो जाता है, सोल आउट हो जाता है। अब हमें केवल 50% मेहनत करनी है, वो हमारी किससे करनी है, रीडिंग करके बिजनेस स्टडी का। अब कल का जो पेपर हुआ था, जो कल का जो पेपर हुआ था उसमें क्वेश्चंस कहाँ से पूछे गए थे? उसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे बिल्कुल एनसीईआरटी से पूछे गए थे, एनसीईआरटी से बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं था। मतलब उनका जो 80 मार्क्स का पेपर हुआ था तो 75 मार्क्स, मायने याद रखिए आप कितने, 75 मार्क्स एनसीईआरटी से पूछे गए थे। 5 क्वेश्चंस भी एनसीईआरटी से है, लेकिन वो चीज़ हम लोग छोड़ देते हैं, जैसे कंप्यूटर वाला, ये चीज़ हम छोड़ देते हैं कंप्यूटर पोर्शन कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, और एक दो क्वेश्चंस ऐड ऑन किए थे अकॉर्डिंग टू जो करंट अफेयर्स चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग। जीएसटी का सेक्शन क्या है, जीएसटी कब लागू हुआ था, इन सब चीज़ों के ऊपर। तो मतलब आप ये मान करके देखिए 80 में से 75 क्वेश्चंस आपको केवल एनसीईआरटी से मिल रहे हैं। एनसीईआरटी कौन सी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से आपका क्या बन रहा था, पेपर बना हुआ है। इससे बाहर पेपर नहीं था कल का, इससे बाहर पेपर नहीं था, केवल एनसीईआरटी से ही पेपर बना था। फिर एक बार याद रखना, आपको फिर दोबारा मैं बता रहा हूं, अगर आप एनसीईआरटी प्रॉपर तरीके से आप लोग कर लोगे तो आपको कोई रोकने वाला नहीं है कि हमें कोई सिलेक्शन नहीं दिला सकता। केवल आपको एनसीईआरटी पढ़नी पड़ेगी, बिजनेस स्टडी की तो खासकर, बिजनेस स्टडी की तो क्या बिल्कुल पढ़नी पड़ेगी। ये नहीं है कि बिजनेस स्टडी छोड़ दोगे, बिजनेस स्टडी के लिए तो आप ये मान करके चलो कि सेकेंडरी बुक हमारे लिए है ही नहीं, केवल हमें एनसीईआरटी पढ़ना है, रात में भी दिन में भी सुबह भी केवल एनसीईआरटी, एनसीईआरटी से बाहर कुछ भी नहीं आएगा। क्योंकि कल का जो पेपर का लेवल देखा था वो बिल्कुल इजी था। इजी उन्हीं के लिए था जो अपनी एनसीईआरटी से पढ़ रहे होंगे।
क्योंकि एज ए टीज मतलब पैराग्राफ में से क्वेश्चंस उठा करके दिए हुए थे, ऐसा नहीं था कि बाहर से पूछे हुए थे। अकॉर्डिंग टू सिलेबस, जितना उन्होंने सिलेबस दिया था, आप चाहे भले NVS की और KVS की वेबसाइट पे चेक कर लेना, दोनों का सिलेबस क्या है, सब्जेक्ट का सिलेबस क्या है, सेम है। तो इसका मतलब लेवल भी दोनों का कैसे है, सेम है, केवल नाम नाम अलग है NVS और KVS, बाकी पैटर्न वही है, सिलेबस वही है, पेपर लेने वाली एजेंसी वही है, पेपर तैयार कर कौन रहा है, सीबीएसई। अब आपको ये देखना पड़ेगा कि हम किस लेवल पे स्टैंड करते हैं। ये वीडियो थोड़ा लंबा भी हो सकता है, क्यों? क्योंकि अब हम इसमें डिस्कस करेंगे कि कल की क्वेश्चंस क्या थे, क्योंकि ज़्यादा तो क्वेश्चंस याद नहीं थे, मतलब फिर भी जितने मेरे दिमाग में याद आए हैं उसके ऊपर मैंने वीडियो बना दी है और आते रहेंगे, जैसे जैसे मेरे को क्वेश्चंस आएंगे मैं उसके ऊपर भी वीडियोस बनाता रहूँगा। अब हम देखते हैं कल का जो लेवल था क्वेश्चंस का वो क्या था, देखते हैं। ये थे क्वेश्चंस कल के जो पेपर में थे ये देखो। When income is more than expenditure, जब इनकम ज्यादा होती है किसमें, एक्सपेंडिचर से, कब, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, किसमें, एनपीओ में। NPO non profit organisation, NPO से समझ में आ रहा होगा तो इसका मतलब वो प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन तो नहीं है। जब इनकम ज्यादा है क्या चीज से, एक्सपेंडिचर से, इनकम ज्यादा है एक्सपेंडिचर से, तब उसको हम क्या बोलेंगे, डेफिसिट बोलेंगे, इनकम बोलेंगे, एक्सपेंस बोलेंगे या सरप्लस। तो इसका राइट आंसर होगा क्या होगा, सरप्लस। देखिए बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। अब कोई क्या होगा कि जल्दबाजी में जिसको एनपीओ के बारे में नहीं पता तो वो किस पे क्लिक करके आ गया होगा, इनकम पे। क्योंकि क्यों? क्योंकि इनकम से ज्यादा क्या है, एक्सपेंडिचर है, इनकम ज्यादा है एक्सपेंडिचर कम है, तो क्या हो गया हमारी इनकम। तो हमें क्या चीज देखना था, एनपीओ, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हमें पता है कि प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं होता, वो तो क्या किस लिए होता है, हेल्प करने के लिए, पता है ना। तो उसमें कोई इनकम और एक्सपेंस नहीं होता, उसमें क्या चीज होती है, डेफिसिट या सरप्लस। तो इसका आंसर क्या होगा, सरप्लस। नेक्स्ट क्वेश्चन था, chemical industry use which type of costing. जो केमिकल इंडस्ट्री है वो किस टाइप की कॉस्टिंग यूज करती है, process costing, job costing, costing, all of these.
अब कुछ बच्चे क्या होंगे ना इसमें, जैसे ही ऑल ऑफ दीज दिखाया तो सब उस पर सर ये होगा आंसर, नहीं। आप देखो कॉस्टिंग तो अपने आप में कॉस्टिंग है, तो कॉस्टिंग तो इसने पूछा ही है, तो ये आंसर तो हो ही नहीं सकता, इसका मतलब ऑल ऑफ दीज का तो ऑप्शन खत्म, तो इसका मतलब दो ऑप्शन तो हमारे खत्म हो गए। जॉब कॉस्टिंग हो नहीं सकती क्योंकि वो काम से रिलेटेड है। इसमें क्या बोला है, केमिकल इंडस्ट्री, मतलब केमिकल यूज कर, करते होंगे ना हम, तो केमिकल इंडस्ट्रीज में तो क्या ऑप्शन बचा हमारा, प्रोसेस कॉस्टिंग। भाई फर्दर फर्दर प्रोडक्शन करते होंगे तो क्या चीज यूज होती होगी, प्रोसेस यूज होती होगी, प्रोसेस यूज होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोसेस कॉस्टिंग। थोड़ा सा भी अगर वैसे भी याद नहीं होता प्रॉपरली प्रोसेस कॉस्टिंग क्या होती है, जॉब कॉस्टिंग, थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। भाई यहाँ पे कॉस्टिंग और यहाँ पर भी कॉस्टिंग है, तो ये कॉस्टिंग तो हो नहीं सकता क्योंकि इसने पूछा ही क्या है, which type of costing. All of these हो नहीं सकता, क्यों, क्योंकि कॉस्टिंग कट गया, जॉब होगा नहीं तो क्या चीज होगी, प्रोसेस। तो ये इसका आंसर था, क्या चीज, प्रोसेस कॉस्टिंग। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है जो अभी हमने एक अपना जो बिजनेस स्टडी का इलेवेंथ क्लास का एक टॉपिक खत्म किया था, business and nature of nature and purpose of business, उसमें से क्वेश्चन आया गया था एक्सट्रैक्शन, जो हमारी टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज है, क्या चीज है, टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज है, उसमें से क्वेश्चन क्या पूछा गया था, extraction of raw material used for further reproduction of goods. जो हमने रॉ मटेरियल निकाल लिया और उस रॉ मटेरियल को फर्दर रिप्रोडक्शन के लिए हमने भेजा है, बिलोंग्स टू विच इंडस्ट्रीज, कौन सी इंडस्ट्री में ये काम होता है या कौन सी इंडस्ट्रीज में ये काम किया जाता है। बट टेरिटरी तो देखो, ऑप्शन एलिमिनेट करना सीख लो आप तो आंसर आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा। टेरिटरी होगा नहीं, क्यों, क्योंकि टेरिटरी इंडस्ट्रीज किससे रिलेटेड होती है, वो इंडस्ट्री रिलेटेड होती है किससे, सर्विसेज से, ट्रांसपोर्टेशन, वेयर हाउसिंग, इंश्योरेंस, इन सबसे रिलेटेड होती है। प्राइमरी इंडस्ट्री हो नहीं सकती, क्यों, क्योंकि प्राइमरी इंडस्ट्रीज में तो हम एक्सट्रैक्शन ऑफ रॉ मटेरियल करते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज थे, वो तो वो ऑलरेडी वो काम हो चुका है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी कर लो। जेनेटिक इंडस्ट्रीज तो हो ही नहीं सकती, क्यों, क्योंकि जेनेटिक इंडस्ट्रीज क्या होती है, जैसे कि मुर्गी पालन, ये सब चीज क्या आएगी, फिशरिंग, तो ये हमारी जेनेटिक में है। अब बचा क्या इसमें, सेकेंडरी इंडस्ट्री, तो आंसर क्या होगा इसका, सेकेंडरी इंडस्ट्री। क्लियर है बात। अब देखो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्वेल्थ क्लास की बिजनेस स्टडी था, where consumer can file case up to ten crore according to, according to कंज्यूमर एक्ट 2019, जो अभी 2019 में कंज्यूमर एक्ट बना है, उसके अकॉर्डिंग केस करता है कोई कंज्यूमर कितने का, 10 करोड़ तक का, तो वो कहाँ कर सकता है? डिस्ट्रिक्ट में तो होगा ही नहीं, नन ऑफ दीज में हो नहीं सकता, तो स्टेट या कमीशन, तो इसका राइट आंसर होगा क्या चीज, स्टेट कमीशन। तो आप देख लीजिए क्वेश्चन का लेवल क्या था, एज इट इज क्वेश्चन कल आए हुए थे, थोड़ी लैंग्वेज इधर उधर हो सकती है लेकिन ऑप्शंस और क्वेश्चन सेम थे। अब आप लेवल देख सकते हो क्वेश्चंस का क्या है, बिल्कुल क्या है एज इट इज उठा करके दे रखा है, कोई भी वर्ड इधर से उधर नहीं कर रखा। ये लैंग्वेज बिल्कुल एनसीईआरटी की है, इधर से उधर कोई भी क्वेश्चंस नहीं कर रखा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। देखो इसमें बोला है फिफ्थ क्वेश्चन में, according to company act 2013 corporate social responsibility, जिसको हम क्या बोलते हैं CSR, belongs to which section, कौन से सेक्शन से रिलेटेड है, and makes policy according to which schedule, और जो वो अपनी पॉलिसी बनाते हैं अकॉर्डिंग टू कौन से शेड्यूल के बनाते हैं। अब आप देखना जो सीएसआर है कंपनी एक्ट 2013 है, उसमें गिवन है 135 के अकॉर्डिंग, किसके, सेक्शन 135 के according CSR corporate social responsibility according to company act 2013। और जो अपनी पॉलिसीज जो बनाता है वो कौन से शेड्यूल के अकॉर्डिंग बनाता है, वो बनाता है शेड्यूल 7 के अकॉर्डिंग। तो आप जो कंपनी जब ट्वेल्थ क्लास का जो कंपनी चैप्टर जब आप पढ़-, पढ़ोगे या आप रीड आउट कर रहे होंगे, किसी ने किया भी होगा, तो उनको पता होगा जो हमारा सीएसआर है वो किस सेक्शन के अकॉर्डिंग आता है, 135। और हमारा जो पॉलिसी जो बनाती है सीएसआर अकॉर्डिंग टू 135 सेक्शन के अकॉर्डिंग, तो कौन से शेड्यूल में लिखी जाती है, वो लिखी जाती है शेड्यूल 7 में। अब ये क्वेश्चन कोई पढ़ेगा ही नहीं। सबसे पहली बात क्यों, क्योंकि कंपनी से क्या क्वेश्चन आएंगे, कंपनी क्या होती है, बस उसके हमने कर ली इशू ऑफ डिबेंचर्स की एंट्री कर ली, इशू ऑफ शेयर्स की एंट्री कर ली, रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स की, शेयर फॉरफिटेड, ये क्योंकि बेसिक थ्योरी पढ़ेंगे नहीं, ये थ्योरी कहाँ है, एनसीईआरटी में है। हो गई ना बात। नेक्स्ट देखो, purchasing of machinery for a company, कोई कंपनी एक मशीनरी परचेज करती है तो विच टाइप ऑफ एक्सपेंस। अब ये बताओ जो कंपनी मशीनरी परचेज कर रही है वो डेली मशीन परचेज करती है? नहीं, तो वो तो कभी अपने लाइफ टाइम में एक बार दो बार खरीदती होगी। क्यों? क्योंकि एक बार मशीन लगाने के बाद तो उसको क्या करना है, प्रोडक्शन करना है। तो वो खर्चा जो एक बार मशीन खरीदने पे जो कंपनी ने किया, उस खर्चे को, उस एक्सपेंस को हम क्या बोलेंगे? भाई लॉस तो हो नहीं सकता, बोथ ए एंड बी होगा नहीं, क्योंकि रिवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, वो खर्चे, वो एक्सपेंस जो हम रिकरिंग इन नेचर होते हैं, जो हमेशा होते रहते हैं, तो वो हमारे रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है। लेकिन कैपिटल एक्सपेंडिचर, तो इसका आंसर क्या आएगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर। जब हम कोई भी कंपनी न्यू मशीन परचेज करती है तो उस एक्सपेंस को हम बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। एक आप लोगों को कमेंट में जो एडवर्टाइजमेंट है, क्या चीज है, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस है, इसका आंसर बताना है कि which type of nature of expense, मतलब किस टाइप के नेचर का एक्सपेंस है, क्या चीज, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस। भाई कंपनी अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए एक्सपेंस करती है, एडवर्टाइजमेंट पे खर्चा करती है ना, तो किस टाइप का खर्चा है वो, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है या कैपिटल एक्सपेंडिचर। इतना मैंने बता दिया, या तो वो रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है या वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। नेक्स्ट हमारा गिवन था सबसे सिंपल क्वेश्चन देखना, कल के पेपर का जो सबसे सिंपल क्वेश्चन था, ये दो क्वेश्चंस थे। क्या थे? When sales books omitted to posting ledger, अगर लेजर में सेल्स बुक लिखना छूट गई, जो सेल्स बुक है उसको लिखा ही नहीं लेजर में, which account will open to balance the trial balance. जब हम ट्रायल बैलेंस बनाएँगे तो उसको बनाने के लिए हमें कौन सा अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। सबसे सिंपल क्वेश्चन, इसमें तो आंख मीच करके हमें क्या कर देना था, सस्पेंस अकाउंट। क्यों? क्योंकि जब सेल्स साइड का जब हम मिलाएंगे, जब सेल्स बुक नोट डाउन ही नहीं करी होगी तो इसका मतलब एक साइड का बैलेंस कम मिलेगा। जब एक साइड का बैलेंस कम मिलेगा तो दूसरे साइड का बैलेंस बनाने के लिए हम क्या ओपन करते हैं, सस्पेंस अकाउंट। और सबसे इजी क्वेश्चन, सबसे कल का पेपर का सबसे वाहियात और सबसे इजी क्वेश्चन जिसमें कुछ दम नहीं था, क्या था क्वेश्चन देखो, a bill is drawn on fifth March. कब बिल ड्रॉन किया है? फाइव मार्च को। कितने मंथ के लिए? वन मंथ के लिए। What is the maturity period of the bill? क्या है इसमें, मेरे को तो ये चीज समझ में नहीं आया। एक मंथ, एक मंथ कब हो जाएगा? पांच मार्च से पांच अप्रैल, पांच अप्रैल से प्लस थ्री डेज ग्रेस के, तो कब हो गया? Eight April is the answer. इस क्वेश्चन में कुछ था? कितना सेकंड लगा इस क्वेश्चन को करने में? मात्र दस सेकंड। इस क्वेश्चन को क्या था, केवल पढ़ना और टिक करना था। तो अब आप देख सकते हो जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस थे किसके, NVS के, वो किस टाइप्स के थे।
तो इससे आप आइडिया लगा सकते हो इस क्वेश्चन से कि जो कल का जो पेपर हुआ था NVS का, वो किस टाइप का पेपर था, किस लेवल का पेपर था। पेपर का लेवल अच्छा था, पेपर का लेवल अच्छा था, लेकिन वो अच्छा किन के लिए था? जिसने पढ़ा होगा क्या चीज, एनसीईआरटी। एक वीडियो बनाऊंगा मैं जो स्पेशल, जिसमें मैं ये बताऊंगा कि जो कल का जो पेपर आया था, जिसमें से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस जो पूछे गए थे वो कौन-कौन से टॉपिक से पूछे गए थे। और ये क्वेश्चंस चाहे आप एस्टेट दे लेना, चाहे आप KVS दे लेना, चाहे आप NVS दे लेना, चाहे आप डीएसएसबी दे लेना, चाहे आप यूपी का पीजीटी COMMERCE का पेपर दे लेना या टीजीटी का, मतलब किसी भी स्टेट या सेंट्रल का आप COMMERCE का पेपर दे लेना, ये क्वेश्चंस मिलेंगे ही मिलेंगे। ये क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेंगे। तो ये टॉपिक मैं आपको एक पर्टिकुलर वीडियो बना कर ये दूंगा। इस टॉपिक से क्वेश्चंस 100% नहीं 200% आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। आप चाहे कोई भी पेपर चाहिए, कितने ही लास्ट ईयर तक के पेपर आप उठा करके देख लीजिएगा, ये क्वेश्चंस के टॉपिक जो ये जो टॉपिक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा ना नेक्स्ट वीडियो में, उस टॉपिक से हर पेपर में क्वेश्चंस आते हैं 1 2 3, मतलब एक क्वेश्चन तो मिनिमम आएगा ही आएगा, और कम से कम 3 से 4 क्वेश्चंस तो उसमें से मिलते ही मिलते हैं, जिसका तो मतलब कोई मतलब कि सोचने का ही नहीं है कि हमें ये टॉपिक छोड़ देना है। सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसकी एक वीडियो मैं अलग से आपको बना करके दे दूंगा, और उन टॉपिक्स को तो आप ये मान करके चलना, घोट करके जैसे भी है उठते बैठते आपको क्या कर लेना है, याद कर लेना है, और अकाउंटेंसी के उसको सोल्व कर करके कर करके उसकी क्या कर लेना है, प्रैक्टिस कर लेना है। क्यों? क्योंकि उस टॉपिक से हमेशा कोई ना कोई क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, 100% पूछे जाएंगे, मतलब कि ऐसा है ही नहीं कि नहीं पूछे जाएंगे। तो ये था आज की वीडियो में कि किस लेवल का पेपर आया था, कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, कैसे हमें अटेम्प्ट करना है, कैसे हमें पढ़ना है। केवल फिर मैं आपको बता रहा हूँ, इलेवन ट्वेल्थ की बिजनेस स्टडी की एनसीईआरटी पढ़ना स्टार्ट कर दो अभी तक भी जिसने स्टार्ट नहीं करी है। कोई बैठा है कि मैं सैंपल पेपर लगा लूँगा, मेरे पास पूनम गांधी बुक है, वीके ओरी की बुक है, सब बेकार है। क्यों? क्योंकि पेपर जो बन रहा है वो सीबीएसई बना रहा है, सीबीएसई की जो गाइडलाइंस है, सीबीएसई का जो रूल है, क्या चीज़ एनसीईआरटी बुक्स पढ़ाना, तो जो पेपर बन रहा है वो एनसीईआरटी से पेपर बन रहा है। और जो पेपर बनाने वाले भी हैं वो कौन है, या तो प्रिंसिपल्स है या डीसी है या एसी है, जो भी है। क्यों? क्योंकि वो भाई KVS का है तो ऐसा तो है नहीं कि वो पेपर कहीं बाहर से बनवा रहे हैं।
भाई अगर स्कूल वाले भी जो बना रहे होंगे या किसी भी बनाते हैं तो उनके पास भी उन्होंने स्पेसिफाई भेजा हुआ है कि पेपर कहाँ से बनना है, एनसीईआरटी बुक से। तो वो क्या करेंगे, अपनी एनसीईआरटी बुक उठाएंगे, वहीं से पेपर बना करके दे देंगे। केवल आपको मेहनत करनी है क्या चीज़ पढ़ने की। आपके पास मटेरियल अवेलेबल है। सीबी एनसीईआरटी की बुक्स हार्डली कितने रुपए की आती है आप ये बताओ। एक सौ दस रुपये की एक बुक है बिजनेस स्टडी की इलेवेंथ क्लास की, एक सौ दस रुपये की, मतलब दो सौ रुपये की बिजनेस स्टडी की, हार्डली ढाई सौ रुपये मान लो, ढाई सौ रुपये की इलेवेंथ क्लास की बिजनेस स्टडी की है, ढाई सौ रुपये ट्वेल्थ क्लास की, मतलब पाँच सौ रुपये का मटेरियल आपके पास है, जिसमें से कुछ नहीं करना आपको, कहीं सैंपल पेपर लेने की जरूरत नहीं है, कहीं कुछ नहीं करना, केवल आपको ये दोनों बुक्स पढ़नी है। आप कोचिंग के चक्कर में भाग रहे हो कि इधर से उधर जाएं, उस पे मटेरियल अच्छा मिलेगा, ये मटेरियल अच्छा पड़ेगा, कुछ भी नहीं है। कोचिंग पे भी आप वही चीज़ पढ़ोगे जो आपने ऑलरेडी पढ़ी हुई है। क्यों? क्योंकि COMMERCE का क्या है भाई, ऐसा तो है नहीं कि वो कोचिंग वाले ज़्यादा पढ़ा रहे हैं या मैं कुछ ज़्यादा पढ़ा रहा हूँ। भाई जो चीज़ आपने पढ़ी है वही चीज़ आपको क्या करनी है, रीड आउट करनी है। कोचिंग पे जा कर के या किसी के पास जा कर के आप ये देख रहे हो कि मेरे पास उसके पास फ़ायदा हो रहा है, फ़ायदा तब आप कह सकते हो आपको बिल्कुल बेसिक नहीं पता, तब आप कहीं पे कोचिंग जा करके दस पंद्रह हज़ार रुपये दे रहे हो, मैं सर मैं तो ये क्लास ले रहा हूँ, ये क्लास ले रहा हूँ, उसके बाद आप बोलोगे हाँ सर अब मेरा पूरा कंप्लीट हुआ। अरे भाई ऑलरेडी आप लोगों ने इलेवेंथ ट्वेल्थ में COMMERCE पढ़ी है, केवल आपको रिमाइंड करने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि वो चीज़ बेसिक आपको पता है, आपको छुटा हुआ है। क्यों? क्योंकि आप इतने दिन से टच में नहीं थे। केवल आपको क्या करना है, रिवाइज करना है, रिवाइज ही तो करना है, इससे ज़्यादा तो आपको कुछ नहीं करना। अब कोई मेरे से पूछे कि थ्री गोल्डन रूल्स क्या है, ऐसा तो होगा नहीं, आपको नहीं पता होगा, बस आपको याद मतलब माइंड में क्लिक करवाना है कि भाई थ्री गोल्डन रूल्स क्या थे। अगर एक वर्ड नाम लेते आपको याद हो जाएगा, हाँ सर ये तो पढ़ा था, ये पढ़ा था, तो बस केवल आपको इतनी मेहनत करनी है कि जो पढ़ा था उसको फिर दोबारा सामने पढ़ना है। कोई भी नई चीज़ नहीं पढ़नी है, केवल जो चीज़ आपने पढ़ी हुई है वही चीज़ आपको क्या पढ़नी है, दोबारा से पढ़नी है। ठीक है, मैं ज़्यादा ये शायद ये वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो गया होगा, मैं नहीं चाहता कि ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो। तो अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, most important topics, most important topics, उसकी वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, किसके, बीएसटी का और अकाउंटेंसी का, जिसमें से हंड्रेड मैं तो छोड़ बोल ही नहीं ना, टू हंड्रेड वन परसेंट उसमें से क्वेश्चंस मिलेंगे, टू हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चंस मिलेंगे अगर कल का मैं पैटर्न देखता हूं तब। और उससे पहले के भी मैंने जितने भी पेपर एनालिसिस कर लिए हैं, हम लोगों ने किए थे, जितने भी पेपर हमने एनालिसिस किए थे, मैंने अपने टाइम पे भी कर रहा था, तब मैंने जितना देखा था कि उस टॉपिक से तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन उठ करके आ रहे हैं।
उस टॉपिक से तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन उठ करके आ रहे हैं, मतलब उस टॉपिक को तो हमें छोड़ना ही नहीं है। मतलब ये टॉपिक हमें वो है कि जो सिलेक्शन दिला सकते हैं, और उसी चीज़ को हम छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा टफ लगता है और उस टॉपिक को हमने छोड़ दिया। उस टॉपिक ने जिसने कर लिया वो सिलेक्शन हो गया, जिसने नहीं किया वो पीछे रह गया। तो आज की वीडियो में इतना ही, और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please like it, share it and subscribe the channel for more informative videos. Thank you and have a nice day.